नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम अपैरल डिज़ाइनिंग कोर्स के अंतर्गत डिज़ाइन के सिद्धांत के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, डिज़ाइन के सिद्धांत डिज़ाइन के तत्वों के उपयोग के लिए दिशा निर्देश हैं। इनका उपयोग अलग-अलग परिधानों के निर्माण, चर्चा और मूल्यांकन के लिए किया जाता है। डिज़ाइन के तत्वों को अच्छी तरह से व्यवस्थित करने के लिए सिद्धांतों का आवेदन आवश्यक है। पाठक को यह विश्लेषण करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है कि कपड़ों के रचनात्मक निर्माण में, कपड़ों के विंडो डिस्प्ले में और फैशन पत्रिकाओं में डिज़ाइन के सिद्धांतों का उपयोग कैसे किया जाता है। अब हम सबसे पहले डिज़ाइन के प्रिंसिपल लय के बारे में चर्चा करेंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए रेखाओं या आकृतियों का पुनरावृत्ति उपयोग लय कहलाता है। डिज़ाइन में लय एक संगठित गतिविधि की भावना देती है तथा एक दिशा में होती है। किसी भी कपड़े में डिज़ाइन के तत्वों का लयबद्ध उपयोग दर्शक की आँखों को डिज़ाइन की ओर आकर्षित करता है और इस कपड़े से बने वस्त्र को निरंतरता प्रदान करता है। डिज़ाइन में लय हम प्रवाहित रूप से स्पष्ट और सूक्ष्मता से व्यक्त कर सकते हैं। वस्त्र में लय इस दिशा की ओर जाती है जिस दिशा में शरीर की गति होती है। लयबद्ध डिज़ाइन वाले वस्त्र शरीर में वास्तविकता गति को प्रदान करते हैं, लेकिन शरीर की गति कपड़े में लयबद्धता नहीं देती है। वस्त्र में लयबद्धता तभी दिखती है जब उसे पहनने वाला सीधे खड़ा होता है। यदि किसी वस्त्र में सजावटी विवरण आवश्यकता से अधिक हो जाता है तब वस्त्र में लय का निर्माण नहीं होता है। किसी भी वस्त्र में लय को विभिन्न प्रकार से सज्जित किया जा सकता है, जिसमें सबसे पहला है रिपीटिशन, जिसे पुनरावृत्ति कहते हैं। एक ही डिज़ाइन तत्व का बार-बार उपयोग और अलग-अलग जगह में उपयोग पुनरावृत्ति कहलाता है। किसी भी कपड़े में डिज़ाइन पैटर्न बनाने में डिज़ाइन के किसी भी एक तत्व की पुनरावृत्ति हमारी नज़र को डिज़ाइन की दिशा की ओर केंद्रित करती है। जैसे पैच पॉकेट, जो किसी पैंट में पीछे दोनों ओर लगाई जाती है, वह हमारी नज़र को क्षैतिज दिशा में ले जाती है। जैसे कि इस डायग्राम में दिखाया गया है कि एक फ्रॉक है जिसमें कि जिगजैग लाइन बनी हुई है, तो ये हमें इस वस्त्र में जिगजैग मोशन को की ओर आकर्षित करी है, जो कि क्षैतिज दिशा में जा रहा है, जिसमें कि डायगोनल लाइंस ना यूज़ करके हमने कर्व लाइन को यूज़ करा हुआ है। कर्व लाइन जो है वो क्षैतिज दिशा में मूव कर रही है, तो हमारी आँखों को क्षैतिज दिशा की ओर ले जा रही है फ्रॉक में, और जिसमें कि डायगोनल लाइन जो आपस में मिल रही है एक पॉइंट में, वो हमारे नेक में वी शेप को प्रदान कर रही हैं। अब हम आते हैं लय किसी भी कपड़े में दूसरे तरह से भी उसमें लाई जा सकती है, या जिससे कह सकते हैं कि किस वस्त्र में लय को अनुक्रम विधि द्वारा सज्जित किया जा सकता है। जैसे कि डिज़ाइन के अलग-अलग तत्वों को एक विशेष क्रम में प्रयोग अनुक्रम कहलाता है। अनुक्रम भी एक दिशात्मक सिद्धांत है। यदि अनुक्रम में प्रत्येक इकाई का अपना अर्थ होता है तो अपनी स्थिति निर्धारित करता है, जो अनुक्रम को अस्तित्व में लाने के लिए श्रृंखला को दोहराना नहीं पड़ता है।
जैसे कि इसमें दिखाया है गया है कि जो ऊपर का टॉप है उसमें आपका जो वर्टिकल्स लाइन है वो इक्वल है, लेकिन वो अलग अलग कलर के थ्रू हमें उसमें उसका एक पर्टिकुलर सीक्वेंस दिया है। मतलब सबसे पहले आपका जैसे वाइट है, उसके बाद ब्लैक है, फिर वाइट लाइन है, फिर ब्लैक लाइन है। तो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस को फॉलो करते हुए उसमें डिज़ाइन को क्रिएट किया गया है। दूसरा तरीका ये है कि हम कपड़े में लय क्रमांतरण, जिसे अल्ट्रेशन कहते हैं, के द्वारा हम सृजित कर सकते हैं। एक ही क्रम में केवल दो चीज़ों को बार बार बदलने का क्रम क्रमांतरण कहलाता है। पुनरावृत्ति और अनुक्रम के विशिष्ट संयोजन के रूप में यह दिशात्मक या रैखिक सिद्धांत है। जैसे कि इस डिज़ाइन में दिखाई पड़ रहा है, जो इसमें साइड में जो मोटिव्स बने हुए हैं, डायगोनल लाइन के बीच में जो दो मोटिव बने हुए हैं, वो अल्टरेशन में यूज़ किए गए हैं, अल्टरनेट रूप में। जैसे कि पहले फ्लावर वाला है, फिर पेटल्स है, फिर फ्लावर है, फिर पेटल्स है। तो ये हमारा क्या है, अल्टरेशन मेथड है, जिसके थ्रू डिज़ाइन में हम रिदम क्रिएट कर रहे हैं। जो दूसरा मेथड है मीन्स ग्रेडेशन। ग्रेडेशन के थ्रू भी हम आ, ये भी एक सिद्धांत लेस सिद्धांत के अंतर्गत है, जिसमें कि हम ग्रेडेशन के थ्रू मीन्स श्रेणीकरण के थ्रू हम डिज़ाइन में लय उत्पन्न कर सकते हैं, सृजित कर सकते हैं। किसी भी डिज़ाइन में डिज़ाइन तत्वों का प्रयोग करके श्रृंखला बनाई जाती है। किसी श्रृंखला में परिवर्तन की प्रक्रिया को बढ़ते या घटते क्रम में उसको श्रेणीकरण कहते हैं। जैसे कि हमने इसमें हमने कलर के थ्रू और जो हमारा ड्रेस दिखाई गई है, ड्रेस में क्या है कि जो मीन्स एट, अगर हम लोअर पोर्शन से हाई पोर्शन की ओर मीन्स लेग से ऊपर बॉडीज के ऊपर को जाएं तो देखते हैं कि लाइट से डार्क कलर की ओर जा रहा है या डार्क से लाइट कलर की ओर आ रहा है। तो क्या कि कलर में टिंट टू टूवर्ड्स शेड और shade towards tint create करके हमने इसमें एक ग्रेडेशन श्रेणीकरण दिया है, जिससे कि एक बढ़ती हुई या घटती हुई श्रृंखला हमें दिखाई पड़ रही है कलर के थ्रू। एक दूसरा मेथड है जिसमें हम ट्रांजिशन, जिसे हम कहते हैं ट्रांजिशन या परिवर्तन के थ्रू हम उत्पन्न कर सकते हैं किसी भी कपड़े में। परिवर्तन लगातार स्पष्ट और सूक्ष्म होता है, जो एक स्थिति स्थिति से दूसरी स्थिति में होता है। परिवर्तन निरंतर होता है, जिसको इंगित करने के लिए कोई विराम, बिंदु, चरण और अलग स्थान नहीं है। जैसे संरचनात्मक वस्त्र जो आसानी से बदलते आकृति का अनुसरण करते हैं और इस तरह वस्त्र में लय उत्पन्न करते हैं, जो कि परिवर्तन सिद्धांत का परिणाम है। जैसे कि पहली वाली पिक्चर में आपको दिखाया गया है कि इसमें हमें दिखाई पड़ रहा है कि जो हमारा गारमेंट है वो ब्लैक और वाइट कलर के के कॉम्बिनेशन से बनाया गया है, लेकिन उसके सेंटर में एक आ, हमारा कर्व के थ्रू कर्व आ रहा है और लेकिन वो इतनी स्मूथली वो कर्व किया गया है और उसमें कप, दोनों कपड़ों को ज्वाइन किया गया है, जिससे जो ट्रांजिशन हो रहा है वो that that is giving a smooth effect. एक हमें बहुत ही एब्रप्ट सा नहीं दिखाई पड़ा है, स्मूथ इफेक्ट है। ट्रांजिशन जो हो रहा है हमें पता ही नहीं चल रहा है बहुत।
बहुत ही लयबद्ध तरीके से उसमें ट्रांजिशन आ रहा है। बॉडीज़ के शेप के अकॉर्डिंग उसमें कर्व क्रिएट किया गया है और दो कलर दो कलर के अलग अलग कपड़ों को जॉइन किया गया है कर्व पोर्शन में और जो बहुत ही स्मूथली ट्रांजिशन देके उसमें कपड़े में एक रिदम क्रिएट कर रहा है। वैसे ही दूसरा हमारा गाउन है जो ऑफ शोल्डर गाउन है, जिसमें भी कि दो कलर के कॉम्बिनेशन का कपड़ों का एक कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया है और उसके सेंटर में ओपनिंग है और उसके सेंटर ओपनिंग में बैक बैक में वाइट कपड़ा लगाया गया है और जो कि बहुत स्मूथ कर्व से जॉइन किया गया है और जो हमारा वेस्ट पोर्शन है वो भी वी शेप में जॉइन किया गया है। जो ट्रांजिशन है बहुत स्मूथली हो रहा है, जो बॉडी फिटिंग और हमें इफेक्ट दे रहा है और जो ट्रांजिशन है वो बहुत ही स्मूथ है और that is creating the very systematic rhythm with the transition by following the transition according to body shape. Radiation के थ्रू भी हम रिदम क्रिएट कर सकते हैं, जिसे विकिरण कहते हैं। विकिरण द्वारा लय अलग अलग दिशाओं में उत्पन्न की जाती है और जो शक्तिशाली प्रभाव देती है। विकिरण किसी भी डिज़ाइन में एक दूरी से बाहर दिखाई देता है, जिसमें कोई केंद्रीय बिंदु होता है। विकिरण एक शक्तिशाली लय बनाता है और अभिसरण और बाहरी किनारों के बीच शक्तिशाली जोड़ देता है। जैसे एक लाइन डायग्राम से दिखा गया है आपको, जिसमें क्या है कि एक केंद्र बिंदु है जिसमें कि सेंटर से हमारा रेडिएट कर रहा है और नीचे वाला जो पोर्शन है उसी में क्या है कि एक बिंदु से तीन मतलब कि थ्री डायरेक्शंस में वो अपना स्प्रेड हो रहा है, रेडिएट हो रहा है और उसके डिज़ाइन दिखाए गए हैं कि जैसे कि एक आपका ऊपर वाले में जिसे लॉइन क्लॉथ कह सकते हैं, लॉइन क्लॉथ को स्टिच करके स्कर्ट बनाया गया है, जिसमें कि हमारा वेस्ट के एक कॉर्नर से एक, एक कॉर्नर से वो रेडिएट कर रहा है, जो जिसमें कि प्लीट के थ्रू करा, करा गया है। वैसे ही ऊपर हमारा एक इसमें टॉप है, टॉप में हमारे वेस्ट पोर्शन में वो चारों दिशाओं में रेडिएट कर रहा है थ्रू गैदरर्स। वैसे ही एक आपको गारमेंट में दिखाया है, गारमेंट गारमेंट में जो हमारा अपर वेस्ट पोर्शन से आ, उसमें गैदर्स डाली गई हैं और जो कि नीचे की ओर रेडिएट होके साइड्स में जा रही हैं। तो ये हमारा एक अनदर मेथड है जिसके थ्रू हम कपड़े में रिदम क्रिएट कर सकते हैं। अब हम आते हैं दूसरे प्रिंसिपल में डिज़ाइन के। डिज़ाइनिंग का जो दूसरा प्रिंसिपल है वो है हमारा प्रभाव, जिसे हम एम्फेसिस कहते हैं। प्रभाव का मतलब है डिज़ाइन तत्वों का उपयोग करके डिज़ाइन में केंद्र बिंदु का निर्माण करना, जो कि रुचि का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र होता है। चूँकि वस्त्र एवं परिधान का मुख्य दृश्य उद्देश्य पहनने वाले को आकर्षित करना है। कपड़ों में जोर कार्यात्मक विवरणों के समावेश के साथ साथ आकर्षक विवरणों के माध्यम से बनाया जा सकता है। जैसा कि हम इस पिक्चर में देख रहे हैं कि जो पहला है उसमें लाइन डायग्राम, उसमें फ्रॉक है, फ्रॉक में जो डिज़ाइनिंग करी गई है, डिज़ाइनिंग के थ्रू एम्फेसिस किया गया है। ये डिज़ाइनिंग आपकी एम्ब्रॉयडरी के थ्रू भी हो सकती है, ये डिज़ाइन आपकी पेंटिंग के थ्रू भी हो सकती है या किसी पैच वर्क के थ्रू भी हो सकती है। वैसे ही दूसरे आपका जो एक गारमेंट है, जो स्कर्ट है, स्कर्ट में एम्फेसिस दिखाया गया है, उसमें डायगोनल पैचेस जोड़े गए हैं वाइट कप कलर के कपड़े से, जिसमें कि तीन डायगोनल लाइंस बनाई गई हैं, जो हमें एम्फेसिस दे रही है towards that waist to the lower portion और mid portion of the skirt. Now we are coming towards the another principle of design which is proportion, जिसको अनुपात कहते हैं। अनुपात दूरी, आकार, मात्रा और भागों की तुलनात्मक संबंधों का परिणाम है। अनुपात एक आयामी, द्विआयामी और त्रिआयामी रूपों पर लागू हो सकता है। वस्त्र की डिजाइनिंग में अनुपात विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। वस्त्रों का समग्र आकार वस्त्रों के सभी भागों के समानुपातिक होना चाहिए। कपड़ों में कार्यात्मक और सजावटी विशेषताएं समग्र परिधान के समानुपाती होनी चाहिए। मतलब कि हमारा कोई गारमेंट है, चाहे वो मेल का है फीमेल का है, उसमें जो भी हम स्टिच करें, सपोज अपर गारमेंट है, लोअर गारमेंट है, अगर वो सेम साइज़ के हैं then it's okay. अगर हम उसमें कुछ ऊपर नीचे भी कर रहे हैं, मतलब कि लोअर गारमेंट हमारा लंबी लेंथ का है या जो हमारा अपर है वो छोटा है, लेकिन उसमें भी प्रोपोर्शन होना चाहिए। सपोज वन इस टू टू का प्रोपोर्शन है या वन इस टू वन का प्रोपोर्शन है या वन इस टू थ्री का प्रोपोर्शन है, उसमें प्रोपोर्शन हमारे मेंशन होना चाहिए, otherwise it will give the abrupt look towards the garment. जैसे कि अभी इसमें दिखाया गया है पिक्चर में कि आपका जैसे स्कर्ट और टॉप है वो प्रपोर्शन है, दोनों बराबर हैं या किसी में जैसे हमारा अपर गारमेंट है वो लंबी लेंथ का है और लोअर जो गारमेंट है वो छोटी लेंथ का है, तो ये उस पर डिपेंड करता है कि हम क्या बना रहे हैं, लेकिन उसमें प्रपोर्शन हमारा मेंशन होना चाहिए, तब हमारा डिज़ाइन प्रिंसिपल जो है proportion that will fit towards particular garment. Another principle of design is balance, जिसको हम संतुलन कहते हैं। संतुलन सुरक्षा स्थिरता की मनोवैज्ञानिक भावना के लिए महत्वपूर्ण है। संतुलन का अर्थ शांतिमय और आरामदायक स्थिति से होता है। किसी भी वस्त्र एवं परिधान में संतुलन ऐसा आरामदायक प्रभाव एवं भावना है जो रंगों व आकृतियों के केंद्र को चारों ओर रखकर इस प्रकार प्राप्त किया जाता है कि केंद्र के प्रत्येक ओर एक समान आकर्षण बना रहे। संतुलन डिजाइन का वह सिद्धांत है जिसमें विभिन्न सामग्री के संयोजन में समानता व समायोजन आ जाता है। यदि वस्त्र एवं परिधान के डिजाइन में संतुलन का अभाव होता है तो हमको व्यथित कर देता है। संतुलन दो प्रकार का होता है, इनफॉर्मल और फॉर्मल। फॉर्मल बैलेंस जिसको हम औपचारिक संतुलन कहते हैं, जिसमें कि इसका मतलब क्या है कि जो भी हमने डिजाइन, डिजाइन फीचर हमने कपड़े में इंक्लूड किया है वो बैलेंस्ड वे में होगा। मीन्स अगर वो बोथ, अगर किसी भी, अगर सेंटर से किसी गारमेंट के सेंटर से उसको दोनों ओर देखें तो वो दोनों साइड इक्वल होगा, बैलेंस्ड होगा और किसी या किसी एक ही डायरेक्शन में नहीं होगा या एक ही साइड में नहीं होगा। जैसे कि आपको इस डायग्राम में दिखाया गया है, जब किसी भी डिज़ाइन में केंद्र बिंदु के चारों ओर समान दूरी पर एक ही आकार एवं भार का विवरण सुसज्जित हो तो उसे औपचारिक संतुलन कहते हैं। वैसी इनफॉर्मल बैलेंस है, डिज़ाइन में केंद्र बिंदु के चारों ओर समान दूरी पर एक आकार का विवरण ना हो तो उनका भार समान हो तो इस अनौपचारिक संतुलन कहते हैं। मीन्स क्या है कि आपका कोई सेंटर है, उसके चारों ओर अपनी डिज़ाइन बनाई गई है, वो डिज़ाइन तो सेम है लेकिन उनका जो वेट है वो इक्वल नहीं है, तो आपका क्या होगा, उसे हम क्या बोलेंगे, इनफॉर्मल बैलेंस। अनुरूपता, जिसे हम कहेंगे harmony, another principle of design. अनुरूपता किसी भी डिज़ाइन का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। किसी भी कपड़े के बाह्य रूप और विशे और उसके विशेष प्रयोग के बारे में विचार करें तो अनुरूपता उसकी आधारभूत आवश्यकता है। वस्त्र एवं परिधान बनाने में डिज़ाइन तत्वों एवं सिद्धांतों का उचित उपयोग उदासी को दूर करता है और अनुरूपता का अनुभव देता है। मीन्स कि जो भी हम डिज़ाइन फीचर्स उसमें हम इंक्लूड कर रहे हैं तो वो हमें क्या करेंगे कि बहुत ही उसमें जो भी हमने डिज़ाइन प्रिंसिपल कपड़े में डाला है या प्रयोग किया गया है वो एक अनुरूप उसमें होगा जिसमें वो हारमोनी क्रिएट करेगा। जैसे कि आपको इस कप, इस अपैरल में, इस फैब्रिक में दिखाई पड़ रहा है कि जो हमने इसमें फैब्रिक यूज़ किया है वो क्या है कि ओवरऑल डिज़ाइन का है और उसमें जो जो डिज़ाइन प्रयोग की गई है जिससे हमने एक परिधान बनाया है उसकी जो हारमोनी है वो ऊपर और नीचे का जो गारमेंट है उसमें एक हारमोनी क्रिएट कर रहा है। ठीक है, अगर उसमें हारमोनी नहीं होगा, वो एब्रप्टली मतलब किसी भी डायरेक्शन में जा रहा है, कोई डिज़ाइन है वो किसी भी डायरेक्शन में जा रहा है और वो उनका इक्वल उसमें वेट नहीं है, वो इक्वल नहीं दिखाई पड़ रहा है, कहीं लोअर गारमेंट का डायरेक्शन किसी और डायरेक्शन में हो रहा है और अपर का किसी और डायरेक्शन में हो रहा है, दोनों में अनुरूपता और हारमोनी नहीं है, तो वो हमारा डिज़ाइन प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करेगा और वो हमें एक अच्छा सा डिज़ाइन बन के नहीं आएगा जो आकर्षित करे और जो हमें कंफर्टेबिलिटी दे हमारी आइज़ को। अब मैं यह कहना चाहूँगी कि जो Design प्रिंसिपल्स हैं और Design एलिमेंट्स हैं, Design एलिमेंट्स का उपयोग करके हम डिज़ाइन बनाते हैं और Design प्रिंसिपल्स को फॉलो करके हम जो डिज़ाइन के हमारे एलिमेंट्स हैं उनको यूज़ करके हम डिज़ाइन बना पाते हैं। इसलिए हमें Design प्रिंसिपल्स को आ, को अच्छे से जानना चाहिए कि Design प्रिंसिपल्स को कैसे प्रयोग करके हम डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि हम जो एक डिज़ाइन में कंटिन्यूटी है वो ला सकते हैं और जो बोल्डनेस है और जो हमें आ, मतलब कि कहना चाहिए अनुरूपता नहीं है, उसका उसमें लयबद्धता नहीं है, तो उसमें जो एक मोनोटोनी है उसको हम ब्रेक नहीं कर पाएंगे और डिज़ाइन हमारी अट्रैक्टिव नहीं बन पाएगी और जो जिस पर्पज़ के लिए हम उसे क्रिएट करना चाह रहे हैं वो नहीं क्रिएट हो पाएगा। इसलिए हमें Design प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए Design एलिमेंट का यूज़ करना चाहिए, जिन पिछले लेक्चर में Design एलिमेंट के बारे में बताया गया था, जो हमारे हैं लाइन, शेप, फॉर्म, इनको प्रयोग करके और Design प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए हम Design एलिमेंट का यूज़ करके डिज़ाइन क्रिएट करते हैं और उनको उनका प्रॉपर तरह से प्रयोग करने के बाद हम कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं जो कि हमारे लिए और कस्टमर जिसके लिए हम बना रहे हैं उसके लिए कंफर्टेबिलिटी देगी, उसको अट्रैक्टिव लुक देगी और हमारे इसका प्रयोग करना बहुत ही आरामदायक और आसान होगा। धन्यवाद।